So hello everyone, I welcome you all to U I S. In this session हम लोग डिस्कस करेंगे Islamic Revolutionary Guard Corps के बारे में। काफ़ी सारे डिफरेंट एस्पेक्ट uh, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये जो आप कह सकते हैं कि Revolutionary Guard Corps है, ये काफ़ी न्यूज़ में भी है। शॉर्ट में भी हम इसे IRGC भी कहते हैं। uh, अगर यूएस की बात करें तो वो इसे एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में भी कंसीडर करते हैं। Iran, इसराइल और Iran के बीच में काफ़ी कन्फ्लिक्ट रहता है, उस केस में भी देखा जाए सो इसराइल के द्वारा भी इसे एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में ये कंसीडर किया जाता है। तो क्या Iran के लिए ये जो कॉर्प्स है, ये जो guard Islamic Revolutionary Guard Corps है, क्या Iran के लिए ये खतरनाक है? इस पर डिफरेंट डायमेंशंस पर चर्चा करेंगे, और क्योंकि ये एस्पेक्ट काफ़ी न्यूज़ में भी है तो इसलिए इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। So the session is presented by me, my name is Saurabh Pandey. So सबसे पहला एक प्रश्न आता है कि जो Iran का इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड है वो फॉर्म कब हुआ? सो, 1979 के अंदर जो ईरानियन रिवोल्यूशन हुआ उसके बाद आयतुल्लाह खोमेनी, जैसे अगर आप इस पिक्चर में देखो तो ये आपके पावर में आए। पावर में आने के बाद Iran एक इस्लामिक रिपब्लिक के रूप में स्टैब्लिश हुआ, और जो आयतुल्लाह खोमेनी थे इनको ये लग रहा था कि अगर एक बार मैं पावर में आ गया बट क्या अभी जो प्रेजेंट मिलिट्री है उस पर वो ट्रस्ट कर सकते हैं? तो उनका ये मानना था कि ठीक है, हम प्रेजेंट मिलिट्री पर ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो इन्होंने क्या किया, एक पैरेलल मिलिट्री फोर्स का गठन किया। सो ये जो पैरेलल मिलिट्री फोर्स का जो गठन किया, इसी का नाम आपका Islamic Revolutionary Guard Corps Guard Corps के रूप में रखा गया। और पहली बार तो यह है कि जैसे स्टार्टिंग में तो इसे एक पीपल्स आर्मी के रूप में कंसीडर किया गया, जैसे यूएस का नेशनल गार्ड है कि लोगों के द्वारा जो है एक वॉलंटरी पार्टिसिपेशन के माध्यम से इस फोर्स का क्रिएशन किया गया है, ऐसा माना गया। और ख़ास तौर से ये जो IRCGC है, मतलब जो ईरानियन गार्ड गार्ड्स कॉर्प है, ये डायरेक्टली रिपोर्ट करती है सुप्रीम लीडर को। इवन जो सुप्रीम लीडर है इनके हायरार्की के बारे में भी आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो Iran के टॉप डिसीजन मेकर्स को ये रिपोर्ट आपकी करती है। अब अगर अगर देखा जाए तो Iran के अंदर इलेक्टेड प्रेसिडेंट आपके होते हैं जो कि पार्लियामेंट और अलग मिनिस्ट्रीज़ को, जो अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ होती हैं उनको देखते हैं। फिर उसके बाद आपके पास सुप्रीम लीडर होते हैं जो कि हाईएस्ट पॉलिटिकल रिलीजियस अथॉरिटी के रूप में कंसीडर किया जाता है, जो कि पॉलिटिकल और जो भी राजनीतिक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग या जो कंट्रोल है इन्हीं के अंदर होता है। IRGC की बात अगर किया जाए तो ये डायरेक्टली सुप्रीम लीडर जो कि आयतुल्लाह अली खमेनी है इनको किया जाता है। जैसे इराकी लीडर की सद्दाम हुसैन है, उनकी रिपब्लिकन गार्ड थी, इसी प्रकार से सुप्रीम लीडर है उनकी लिए जो ये फोर्स काम करती है जिसे IRGC बोला जाता है। और अपनी इच्छा या जो भी नॉर्म्स हैं उनको इम्प्लीमेंट करने का काम कि सुप्रीम लीडर ये चाहते हैं इस चीज़ को, तो उसको इम्प्लीमेंट करने का काम या थोपने का काम जो है ईरानियन पीपल पर ये किया जाता है IRGC के द्वारा। इसमें लगभग एक लाख नब्बे हज़ार, one lakh ninety thousand active personnels हैं एंड इसकी खुद की ग्राउंड फोर्स है, नेवी, एयर फोर्स है। तो काफ़ी पावरफुल आप कह सकते हैं कि ये फोर्स के रूप में इसे कंसीडर किया जाता है और ये पूरा देखा जाता है बाय द सुप्रीम लीडर। एक तो इनकी रेगुलर मिलिट्री है, अरतेश जिसे बोला जाता है, जो कि IRAN की बॉर्डर और इंटरनल ऑर्डर को, जो भी इंटरनल ऑर्डर है, मतलब लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम, उसको देखना। एक आपका गार्ड कॉप्स भी है जिसे सिपाही पसदारन भी बोला जाता है, जो कि इस्लामिक सिस्टम को प्रोटेक्ट करने की बात की जाती है। तो जो IRAN का संविधान है वो ये दो फोर्सेस को, दो जो फोर्सेस हैं, दो फोर्सेस को वी कैन से कि इस्टेब्लिश करने की बात करते हैं। और लगभग इसमें दो लाख तीस हज़ार फीवर ट्रुप्स हैं देन रेगुलर मिलिट्री। मतलब IRGC की बात करें तो इसमें कंपेरेटिवली कम है अगर रेगुलर मिलिट्री से कंपेयर किया जाए, बट फिर भी इसके बावजूद भी IRGC एक बहुत पावरफुल डोमिनेंट मिलिट्री फोर्स के रूप में कार्य करती है। और इसके ऐसे कार्य भी दिए गए जैसे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज है जो कि इंपॉर्टेंट एरिया बनता है इंडियन ओशियन और गल्फ रीजन को कनेक्ट करने में, तो यहाँ पे पेट्रोलिंग का जो काम है वो आपका IRGC के द्वारा किया जाता है, क्योंकि 20% वर्ल्ड का जो ऑयल है वो यहीं से आपका पास होता है। तो यहाँ पे रिवोल्यूशनरी जो गार्ड इनके पास बहुत हाईली इक्विप्ड होते हैं, बैलिस्टिक मिसाइल्स, ड्रोन्स और इन सब ये सारी चीज़ें होती हैं। अब यहाँ पे एक टर्म होता है कुद्स फोर्स। अब देखो यहाँ पे देखो दो तरीके की फोर्सेस हैं within this Revolutionary Guard Corps. एक कुद्स फोर्स है और एक बसीज मिलिशिया है। अब बसीज मिलिशिया का काम क्या होता है कि देश के अंदर जो भी ऑर्डर्स हैं, जैसे मान लो प्रोटेस्ट हो रहा है तो उसको क्रश करने का या ख़त्म करने का जो कार्य है वो बसीज मिलिशिया के द्वारा किया जाता है। और IRAN इराक वॉर के दौरान वॉलंटियर्स के द्वारा इस फोर्स का गठन किया गया था। लेकिन जो सबसे पावरफुल फोर्स है कुद्स है, जिसे जेरूसलम फोर्स भी कहा जाता है। और ये ओवरसीज़ जो देश के बाहर ऑपरेशंस कंडक्ट करने का काम है, इंटेलिजेंस का काम, और मिलिशिया, प्रॉक्सी मिलिशिया का काम, ये आपका कुद्स के द्वारा किया जाता है। कुद्स फोर्स के द्वारा ये चीज़ आपकी की जाती है। ये जो कुद्स फोर्स है देखा जाए तो इसी के माध्यम से शिया मिलिशिया इराक, IRAN, अफगानिस्तान के अंदर इन्होंने इस्टाब्लिश किया। हजबुल्ला जो लेबनान है, हमस गाजा स्ट्रिप, इनको सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड आपका किया गया। कुछ काफ़ी हद तक काफ़ी अधिक जो सपोर्ट है वो प्रोवाइड करता है। इवन 2003 में जो इन्वेजन यूएस के द्वारा इराक में किया गया था तो वहाँ पे भी जो कुछ फोर्स है उन्होंने सपोर्ट भी किया था वहाँ की जो फोर्स है वहाँ, और फिर यूएस को इनसे भी लड़ना पड़ा था, ये भी चीज़ देखने को मिला था। साथ में IRGC की अगर बात किया जाए तो मिडिल ईस्ट में काफ़ी अधिक इसका इन्फ्लुएंस भी है, क्योंकि IRAN में सबसे पावरफुल पर्सन सुप्रीम लीडर है, सुप्रीम लीडर की फोर्स IRGC है, तो इसको देखा जाए तो काफ़ी पावरफुल है। अगर इस एरिया की बात करें तो मनी, वेपन्स, टेक्नोलॉजी, ट्रेनिंग और इस सब का जो है वो प्रोवाइड करना अलग अलग देशों में जो उनके अलाइज गवर्नमेंट है उनको प्रोवाइड करना। इवन जो सीरियन प्रेसिडेंट बशर अल असद, वहाँ पे जो सिविल वॉर की सिचुएशन चल रही थी कंटिन्यूस बेसिस में, तो जो सपोर्ट है IRGC ने प्रोवाइड किया था, क्योंकि क्योंकि जो बशर अल असद है वो भी शिया है और IRGC भी, या IRAN की बात करें वो भी शिया डोमिनेटेड देश है। यूएस ने कुद्स फोर्स जो कि फॉरेन अफेयर्स देखती है, या आप कह सकते हो कि दूसरे देशों में में इंटरवेंशन इसका रहता है, तो मेजर जनरल कासिम सोलेमानी वो बेसिकली इसी फोर्स से, कुद्स फोर्स से ही इसके कमांडर था, तो इसको मारा गया था। कई प्रकार के ओवरसीज़ ऑपरेशंस परफॉर्म किए गए हैं खुद कुद्स फोर्स के द्वारा, चाहे वो सीरिया के अंदर देखा जाए, ख़ासतौर से जो सपोर्ट प्रोवाइड करना बशर अल असद को, ये देखने को मिला है। इसके अलावा भी कई प्रकार के जो अटैक्स कंडक्ट किए गए हैं यूएस के ऊपर, और यूएस के जो एम्बेसडर है उसके ऊपर, सऊदी एम्बेसडर जो like Saudi ambassador to the US, उस पर असैसिनेशन ट्राई किया गया और स्पाइंग किया गया, कई जो इंटेलिजेंस गैदर करने के लिए स्पाइंग किया गया जर्मन इजरायली ग्रुप के ऊपर, like on the former head of Germany, German Israeli group. तो इस प्रकार के बहुत सारे ओवरसीज़ ऑपरेशंस इसके द्वारा परफॉर्म किए गए हैं। एंड यूनाइटेड स्टेट्स ने इसीलिए अप्रैल 2019 में इसे फॉरेन टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के रूप में भी इसे डिक्लेयर कर दिया गया है। अब देखो यहाँ पे अगर IRAN की बात करें तो IRAN के अंदर क्या ये बेनिफिशियल है, क्योंकि देखो एक सेपरेट आर्मी उनकी संविधान उनको प्रोवाइड करता है कि एक सेपरेट आर्मी होनी चाहिए, मिलिट्री आपकी होनी चाहिए, और वो डायरेक्टली रिपोर्ट करती है वहाँ के जो पॉलिटिकल लीडर हैं, बट ये सुप्रीम लीडर को रिपोर्ट करती है, तो ये एक अलग पावर विद इन IRAN जो है वो आपका कैरी करती है। और साथ में जो सुप्रीम लीडर है उसके जो भी बातें हैं, जो भी उनके विचार है, उसको एनफोर्स करने का काम भी करती है। अब जैसे वहाँ प्रोटेस्ट चल रहा है तो उसको क्रश करने का काम किया गया, ये भी देखने को मिलता है। और साथ में ओवरसीज़ ऑपरेशंस जो हैं वो ओवरसीज़ ऑपरेशंस कंटिन्यूस बेसिस में किए जा रहे हैं। तो यहाँ पे पॉलिटिकल लीडर अपनी एक अलग थिंकिंग चल रही है, सुप्रीम लीडर अपनी एक अलग थिंकिंग चल रही है, तो इस वजह से क्या IRAN के लिए बेनिफिशियल हो सकता है, नहीं हो सकता, ये सोचने वाली बात है। अब इकोनॉमिक पावर की बात किया जाए तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे कार्य भी इसके द्वारा किए जाते हैं, housing development, dam, road construction, oil gas project, ऐसे बहुत सारे आप कह सकते हैं कि प्रोजेक्ट कैरी आउट किया जाता है। इवन जो इंजीनियरिंग विंग है, ख़त्म और अनबीना कहा जाता है, तो वो आ, कई प्रकार से आप कह सकते हैं कि जो कई प्रकार के आ, जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है वो इनके द्वारा लिए जाते हैं। तो यहाँ पे अगर देख सकते हैं कि बिजनेस नेटवर्क भी इस रिवोल्यूशनरी गार्ड के द्वारा कंडक्ट आपका किया भी जा रहा है। तो एक तरफ वहाँ के पॉलिटिकल लीडर हैं, एक तरफ आपके सुप्रीम लीडर हैं, और दोनों के अपने अपने अलग अलग सोच हो अगर होती है तो देश आगे कैसे बढ़ेगा, ये बहुत सोचने वाली बात। इवन जो रिसेंट प्रोटेस्ट है उसमें भी IRGC का रोल और प्रोटेस्ट को क्रश करने का प्रयास किया गया, और वहाँ पे कंटिन्यूस बेसिस में जो प्रोटेस्ट है वो देखने को भी आ, मिल रहा है, कंटिन्यूस बेसिस में जो देखने को आ, जो है वो मिल रहा है। और यहाँ पे वुमेन्स जो है वो अपने राइट्स के लिए लगातार वहाँ लड़ भी रही हैं और उनके प्रोटेस्ट के को क्रश करने का, का काम IRGC के द्वारा किया जा रहा है, जैसे आप ये इमेजेस भी देख सकते हो। तो ये एक मैटर ऑफ कंसर्न इंटरनली भी Iran के लिए हो जाता है, एक्सटर्नली भी हो सकता है, क्योंकि उनको बैलेंस करके चलना है अपने कंट्री के इंटरेस्ट के लिए और साथ में देश के अंदर वर्ल्ड ऑर्डर, सोशल ऑर्डर बना रहे, ख़ास तौर से एक कनेक्शन भी दूसरे देशों के साथ जो है वो बना रहे, ये ज़रूरी है Iran के प्रोग्रेस के लिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें जैसे Iran Revolutionary Guard said to be labelled as terrorist group by UK, ये भी आपका किया गया। तो ऐसे बहुत सारे चीज़ें हैं, लगातार वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ एक कन्फ्रंटेशन Iran के द्वारा किया जा रहा है और वो स्टैंड कर रहे हैं और इस वजह से एक different pole of power create होने का प्रयास Iran के द्वारा किया जा रहा है। So this session was presented by me, my name Saurabh Pandey. Unacademy पे आप जरूर से जुड़ें। अभी आप करंट अफेयर्स के लिए मुझसे जुड़ सकते हैं। Free Extension वीक चल रहा है अभी और जनवरी 14 लास्ट डेट है। कोड यूज़ करो SPLIVE। देखो Unacademy में क्या है, तो जब आप जुड़ते हो तो आप मुझसे जुड़ सकते हो करंट अफेयर्स के लिए 12 महीने में 2 मंथ्स फ्री। अब ये जो महीने आप देख रहे हो 14 मंथ्स तक polity, history, geography, economy, current affairs, science तक जितने भी सब्जेक्ट्स हैं सारे सब्जेक्ट्स को आप एक्सेस कर सकते हो। सारे सब्जेक्ट्स के सारे एजुकेटर्स को सा, सारे एजुकेटर के सारे सब्जेक्ट्स को आप एक्सेस कर सकते हो। लाइव क्लासेस आप देख सकते हो। तो Unacademy डॉट कॉम में जाना, UPSC CSE select करना, SPLIVE code डाल के आप ज्वाइन कर सकते हैं। अपनी प्रिपरेशन जरूर से करें। जितने भी बैच कोर्सेस हैं उनको भी आप एक्सेस कर सकते हो। So thank you everyone, thank you.